Friend CKD stock market news channel के अंदर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। तो मेरे मित्र, आज मैं आपके सामने कुछ मिड कैप कैटेगरी के म्यूचुअल फंड्स की बात करूँगा। तो कई बार म्यूचुअल फंड्स जो इन्वेस्टर होते हैं, उनके दिमाग में क्वेश्चन खड़ा हो जाता है कि भाई साहब कौन कौन से अच्छे म्यूचुअल फंड्स हैं, या किन म्यूचुअल फंड्स पे हमें विचार करने की ज़रूरत है, या किन म्यूचुअल फंड्स के लिए हमें फाइनेंशियल एडवाइजर से संपर्क करने की ज़रूरत है। तो इन सभी म्यूचुअल फंड्स की एक लाइन में मैं बात करने की कोशिश करूँगा। लाइन बाय लाइन चलेंगे और चलते रहिए, जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करवाते रहिए। मेरे मित्र, जो मैंने पहला मिड कैप कैटेगरी से रिलेटेड म्यूचुअल फंड आपके सामने रखा हुआ है, उसका नाम है Motilal Oswal mid cap mutual fund direct plan growth. नाम फिर से एक साथ दोहराएँगे सभी लोग, Motilal Oswal mid cap mutual fund direct plan growth. अगर मैं मिड कैप कैटेगरी से रिलेटेड बात करूँ तो मेरे भाई कोई नहीं है टक्कर में, क्योंकि क्यों पड़े हो चक्कर में। इससे अच्छा मिड कैप कैटेगरी का म्यूचुअल फंड रिटर्न के मामले में, एक्सपेंस रेशियो के मामले में या फंड्स के मामले में हो ही नहीं सकता। भाई फंड मैनेजर, फंड मैनेजर मेरे भाई क्या बोल रहा है यहाँ से? फंड मैनेजर का एक ही विचार लगता है मेरे भाई, क्या लगता है? झुकना मत, रुकना मत, चल मुसाफिर चल मुसाफिर चल मुसाफिर, बस वैसे ही रिटर्न इसका चलता चला जा रहा है। जो मैंने नेक्स्ट म्यूचुअल फंड आपके सामने रखा हुआ है उसका नाम है H D F C mid cap opportunities fund direct plan growth. बहुत ही बेहतरीन म्यूचुअल फंड है ये भी। जो मैंने इसके बाद जो नेक्स्ट म्यूचुअल फंड आपके सामने रखने की चेष्टा करी है उसका नाम है PGIM India mid cap opportunities fund direct plan growth. हालाँकि इसका एक साल के रिटर्न की बात करेंगे तो नौ परसेंट के आसपास आया है, हालाँकि सात परसेंट का इन्फ्लेशन चल रहा है और दो परसेंट इसके ऊपर बना के दिया है। अगर आप सीनियर सिटीजन है तो आठ साढ़े आठ परसेंट आपको ऑलरेडी फिक्स डिपॉजिट से मिल जाता है। तो इस वजह से इस म्यूचुअल फंड के अंदर एक कंसर्न खड़ा हो गया है, जबकि मिड कैप जो निफ्टी मिड कैप है वो ऑलमोस्ट ऑल टाइम हाई पे चल रहा है, उसके बावजूद भी पीजीआई इंडिया मिड कैप ने रिटर्न ही बना के नहीं दिया। तो इसके सब्जेक्ट में असेट मैनेजमेंट कंपनी भी विचार कर ही रही होगी कि भाई साहब ऐसा क्या है कि ये रिटर्न बना के नहीं दे रहा, जबकि बाकी के असेट मैनेजमेंट कंपनियाँ सेम कैटेगरी में अच्छा रिटर्न बना के दे रही हैं। तो अभी भी इस पर एग्जिट करने की जरूरत तो नहीं है, फिर भी अल्टीमेट डिसीजन आपको लेना है कि क्या करना है। जब तक इसका एक साल का रिटर्न, अभी एक साल का और वेट करेंगे, अगर सात परसेंट का रिटर्न आ गया तो यहां से डेफिनेटली एग्जिट हो जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। जो मैंने नेक्स्ट म्यूचुअल फंड आपके सामने रखा हुआ है उसका नाम है Nippon India, Nippon India growth fund. Nippon India growth fund ये भी एक mutual fund mid cap category से रिलेटेड है। यहां पर आपको थोड़ा सा विचार करने की जरूरत है। क्या विचार करने की जरूरत है मेरे भाई? इसका एक्सपेंस रेशियो 1.02 परसेंट है, जो कि दिक्कत भरा है, और आपको इस फंड के अंदर विचार करना चाहिए, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से संपर्क करना चाहिए कि क्या रुके रहें इस म्यूचुअल फंड के अंदर या हमें क्या करना चाहिए। तो कोशिश कीजिएगा कि अपने इस म्यूचुअल फंड को रिव्यू करवा लें। जो मैं आपके सामने नेक्स्ट म्यूचुअल फंड रखने के लिए ला रहा हूं उसका नाम है SBI Magnum mid cap mutual fund direct plan growth. और एसबीआई की तो ताबड़तोड़ तरीके से ये हर कैटेगरी में रिटर्न इन्वेस्टर्स को प्रोवाइड करके दे रहे हैं। बहुत ही बेहतरीन म्यूचुअल फंड है मेरे भाई। इसके बाद जो मैंने नेक्स्ट म्यूचुअल फंड आपके सामने रखा हुआ है उसका नाम है Axis mid cap mutual fund direct plan growth.
इस म्यूचुअल फंड से रिलेटेड हर चीज पॉजिटिव है। एनएवी की बात करें, चाहे एक्सपेंस रेशियो की बात करें, चाहे फंड मैनेजर के एक्सपीरियंस की बात करें, चाहे रिटर्न देने के मामले में बात करें, चाहे फंड्स के बारे में बात करें, चाहे हम बात करें कि इसके कंपेटिटर के बारे में, तो हर जगह ये म्यूचुअल फंड खरा उतर रहा है। तो एक्सिस मिड कैप की बात करेंगे तो बेहतरीन फंड हाउस है मेरे भाई। इसके बाद जो मैंने नेक्स्ट म्यूचुअल फंड आपके सामने रखा हुआ है, नन अदर देन, इसको तालियों के साथ इस म्यूचुअल फंड की शुरुआत कीजिए। Quant Quant mid cap mutual fund direct plan growth की अगर मैं बात करूं, बहुत ही डिसेंट, बहुत ही अच्छा ये फंड हाउस भी है। साथ ही साथ इसके मिड कैप जो कैटेगरी है ये भी बहुत बेहतरीन तरीके से इन्वेस्टर्स को रिटर्न बना के दे रही है। इसके बाद जो मैंने नेक्स्ट मिड कैप कैटेगरी का म्यूचुअल फंड लिया है उसका नाम है Edelweiss mid cap mutual fund direct plan growth. क्या बोला मैंने आपके सामने? Edelweiss mid cap mutual fund direct plan growth, बहुत ही बेहतरीन ये भी फंड हाउस है, साथ ही साथ ये कैटेगरी भी इसकी बेहतरीन है मेरे भाई। इसके जो नेक्स्ट बात जो मैंने नेक्स्ट म्यूचुअल फंड आपके सामने रखा हुआ है इसका नाम है Aditya Birla Sun Life mid cap mutual fund direct plan growth. हम फिर से एक बार दोहराएंगे हम सभी लोग, Aditya Birla Sun Life mid cap mutual fund direct plan growth. अगर हम इसके एक्सपेंस रेशियो की बात करेंगे तो 1.10% का है, तो यहां पर भी आपको विचार करने की जरूरत है और इस फंड का भी आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से रिव्यू करवा लें। जो मैंने नेक्स्ट म्यूचुअल फंड आपके सामने रखा हुआ है Franklin India Prima, Franklin India Franklin India Prima fund. क्या बोला मैंने? फ्रैंकलिन इंडिया प्राइमा फंड की अगर मैं बात करूं तो ये भी एक मिड कैप कैटेगरी से रिलेटेड म्यूचुअल फंड है। इसका एनएवी बहुत ज्यादा है मेरे भाई, इसका एनएवी बहुत ज्यादा है, इस वजह से आपको इस फंड का भी अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से रिव्यू करवा लें और इस पर भी विचार करने की जरूरत है। जो नेक्स्ट म्यूचुअल फंड आपके सामने रखा हुआ है उसका नाम है HSBC mid cap mutual fund direct plan growth. इसका एक्सपेंस रेशियो एक परसेंट का है, इस वजह से इस फंड को भी आप विचार करने की जरूरत है। आप खुद से विचार कीजिए और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से रिव्यू करवाइए। जो मैंने नेक्स्ट म्यूचुअल फंड आपके सामने रखा हुआ है उसका नाम है ICICI Prudential mid cap mutual fund direct plan growth. अगर हम इसके एक्सपेंस रेशियो की बात करके चल रहे हैं तो 1.11% का एक्सपेंस रेशियो ये आपसे चार्ज करके चल रहा है, इस वजह से इस फंड को भी आपको विचार करने की जरूरत है और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से संपर्क करें। जो मैंने नेक्स्ट म्यूचुअल फंड आपके सामने रखा हुआ है मिड कैप कैटेगरी से रिलेटेड, तो इसका नाम है Invesco India mid cap mutual fund direct plan growth. ये फंड हालांकि एक अच्छा फंड है और बेहतरीन फंड हाउस भी है और ये कैटेगरी भी इसकी बेहतरीन है, Invesco India mid cap mutual fund direct plan growth. Next जो मैंने म्यूचुअल फंड रखा है बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही डिसेंट और एक कंसिस्टेंसी के साथ लॉन्ग टर्म में इस फंड हाउस ने भी इन्वेस्टर्स को बढ़िया रिटर्न बना के दिया है और इसका नाम है Kotak emerging equity fund direct plan growth. हालांकि इसका नाम एमर्जिंग है तो आप इसको ब्लू चिप मत समझ लेना, ये एक मिड कैप कैटेगरी से रिलेटेड म्यूचुअल फंड है। नेक्स्ट जो मैंने म्यूचुअल फंड आपके सामने रखा हुआ है उसका नाम है Taurus Discovery, Taurus Discovery mid cap mutual fund direct plan growth. इसका एक्सपेंस रेशियो तो भाई इंडस्ट्री में बहुत ज्यादा है, स्पेशली हम डायरेक्ट प्लान से रिलेटेड अगर हम बात करें तो मेरे भाई इसका जो एक्सपेंस रेशियो है 2.23% का, हालांकि इस हिसाब से इसने रिटर्न नहीं दिया तो इस वजह से आपको इस फंड के अंदर भी विचार करने की जरूरत है और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर संपर्क करें। जो मैंने नेक्स्ट म्यूचुअल फंड आपके सामने रखा हुआ है, इसका नाम है UTI mid cap mutual fund direct plan growth. हालांकि इसने एक एवरेज रिटर्न अपने इन्वेस्टर्स को बना के दिया है लॉन्ग टर्म में, इस वजह से लॉन्ग टर्म में इस म्यूचुअल फंड ने कम रिटर्न बना के दिया। हालांकि शॉर्ट टर्म में इसका रिटर्न ठीक है। शॉर्ट टर्म में चूंकि अगर मैं निफ्टी मिड कैप की बात करूंगा वो भी ऑल टाइम हाई पे है, तो इस वजह से सारे ही फंड्स कहीं ना कहीं एक शॉर्ट टर्म में उन्होंने अच्छा रिटर्न बना के दे दिया है। पर फिर भी इस फंड के अंदर आपको विचार करने की जरूरत है, साथ ही साथ अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर संपर्क कीजिएगा। मेरे मित्र चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। होप सो कि मिड कैप कैटेगरी के जितने भी म्यूचुअल फंड्स हैं, काफी हद तक सभी म्यूचुअल फंड्स का रिव्यू यहां पर बहुत फास्ट ट्रैक मोड पे हो गया है। अब अगर आपको इस फंड से रिलेटेड आपको एनएवी के बारे में जानना है, एक्सपेंस रेशियो के बारे में जानना है, रिटर्न के बारे में जानना है, या आपको पर्सनली मेरे से बात करना है मेरे भाई, तो अगर आपको इन रिटर्न के बारे में जानना है तो इसके लिए मल्टीबैगर म्यूचुअल फंड्स के नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप प्लेलिस्ट पर जाइएगा। अगर आप पर्सनली आपको मेरे से बात करनी है तो मेरे भाई आप अबाउट सेक्शन में जाना, यूट्यूब जीमेल आईडी भी पड़ी है, आपको जो रास्ता कन्वीनियंट लगे आपके हिसाब से आप वहां पर मेरे से संपर्क कर सकते हो। कल फिर आपके साथ मिलेंगे same time same channel but कुछ नए म्यूचुअल फंड्स के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, चैनल को शेयर भी कीजिएगा, क्योंकि नॉलेज, नॉलेज जितना बांटेंगे उतना आपके पास बढ़ेगा। बहुत बहुत।